हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है विंडो 11 में disk management कैसे ओपन करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको क्या करना है, स्टार्ट पर राइट क्लिक कर देना। राइट क्लिक करते हैं यहाँ पे आपको दिख जाएगा disk management, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से disk management ओपन हो जाएगा। तो पहला तरीका ये हो गया इसको ओपन करने के लिए, या तो आप इस तरीके से इसको ओपन कर सकते हैं। चलिए आपको मैं दूसरा तरीका भी बता देता हूँ। दूसरा तरीका ये है कि आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्च पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे टाइप कर देना है disk management, इस तरह से टाइप कीजिएगा। टाइप करते हैं यहाँ पे आपको दिख जाएगा create and format hard disk partition, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से disk management ओपन हो जाएगा। तो इन दो तरीके में से किसी एक तरीके से आप disk management ओपन कर सकते हैं। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.